जय जय माता दी मित्रों, आपका स्वागत है एकमात्र ऐसे यूट्यूब चैनल पे जहां पे आपको आपके जीवन में जो समस्या है वह चाहे किसी भी क्षेत्र का हो, प्रेम का हो, धन का हो, स्वास्थ्य का हो या फिर किसी भी सुख से संबंधित हो, उन सब चीज़ों को, कर्मों को काटने के लिए आपको अचूक प्रयोग, क्रिया, सब चीज़ बताया जाता है। एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा कि इस संसार में कर्म को जो हो गया है, प्रारब्ध भोग बन चुका है, उसे काटने का सिर्फ और सिर्फ एक ही रास्ता है, साधना, और दूसरा रास्ता उसे भोगने का। अर्थात अच्छा कर्म हुआ है उसे भोगेंगे तो खुशियां मिलेगी, बुरे कर्म हुए हैं तो उससे दुख मिलेगा ही मिलेगा। लेकिन दुखों को काटने का सिर्फ एक ही रास्ता है, कुछ साधना, कुछ क्रिया, अध्यात्म क्रिया, सनातन की क्रिया, तंत्र क्रिया, प्रयोग क्रिया, इन सब चीज़ों से आप उसे दूर कर सकते हैं। कर्म से आया है, कर्म से ही जाएगा। तो अगर आपके जीवन में बहुत ही ज़्यादा दरिद्रता है, गरीबी है, तो इस प्रयोग से आप सपने में, स्वप्न में उस जगह को आसानी से जान पाएंगे या फिर समझ पाएंगे जहां पास खजाना छुपा होगा, चाहे आपके पूर्वजों ने छुपाया हो या फिर कोई आसपास की कहीं कभी जगह हो। एक चीज़ तो आपने हमेशा देखा होगा, जाना भी होगा कि अचानक से कई लोगों को jameen me gada hua dhan मिल जाता है, खजाना मिल जाता है। तो इसका कारण है कि वह अचेतन अवस्था में, अर्थात उसकी चेतना उस समय नहीं थी, उसने ऐसा कुछ कर्म किया है जिससे कि वो वहां तक पहुंचा है। लेकिन आपको इसे चेतन की अवस्था में करना है। जानकर आप इस मंत्र का जाप करेंगे, प्रयोग करेंगे, उसके बाद आपको धीरे-धीरे यह चीज़ें स्पष्ट होना शुरू हो जाएगा कि आप जहाँ पास धन गड़ा हो या फिर कहीं आसपास की जगह में, उसे आप बड़ी आसानी से अपने सपने से देख सकते हैं। और यह प्रमाणित है, सिद्ध प्रयोग है। लेकिन इसे निरंतर में करना, इस साधना को 21 दिन की साधना है। 21 दिन के अंतर्गत गारंटेड है आपको वो सब चीज़ें दिखने लग जाएगा जो आप चाहेंगे। अर्थात कहीं पे धन हो, खजाना हो, कोई भी चीज़ हो, आप समझ जाएंगे बड़ी आसानी से। मंत्र को आप सुबह शाम करिए प्रतिदिन 21 दिनों तक, और एक गिलास पानी जरूर रखिए, उसे पीना है मंत्र जाप करने के बाद, और उसके बाद चमत्कार आप खुद देखिए। तो मंत्र इस प्रकार है, उसे ध्यान से सुनिए।
ओम सिद्ध देवी नमः मम दृश्य फट, ओम श्रीम फट, ओम ह्रीम फट। बस इतना जाप करना है। और जिस जगह पे आप जाएंगे उस जगह भी इस मंत्र का जाप करें। मंत्र जाप आपको प्रतिदिन 501 बार करना है। और अगर समझ में नहीं आए तो नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। जय जय माता दी मित्रों।